नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि ओमेवेस्ट टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है. ओमेवेस्ट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ओमेवेस्ट टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं. ओमेवेस्ट एक ब्रैंड नेम है. ओमेवेस्ट टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन इसो में प्राजोल 40 mg होता है. ओमेवेस्ट टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है। Omavist Tablet का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर Omavist Tablet का उपयोग किया जाता है। Omavist Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ, दवाओं की वज़ह से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है। जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी Dr. Omavist Tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़ह से ये Side Effects ना हो। इसलिए आपका Dr. Omavist Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा Omavist Tablet का उप्योग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Ulcer, Acid Reflux और Jolinger-Ellison Syndrome को ट्रीट करने के लिए भी Omavist Tablet का उप्योग किया जाता है। Jolinger-Ellison Syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Omavist Tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Omavist Tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा Omavist Tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं। लंबे समय तक Omavist Tablet का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Omavist Tablet को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैल्शियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Omavist Tablet को दो सप्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार Omavist Tablet को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। Omavist Tablet की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब Omavist Tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अब हम डिसकस करेंगे की Omavist Tablet को कैसे लेना recommended होता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर Omavist Tablet को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। Omavist Tablet को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। Omavist Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Omavist Tablet का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Omavist Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओमेवेस्ट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.